हलो गाइज दिश्रोइक और यह है यह एशूस देट पोट्ट मिला था एंडडर और अबी भी हमें इस दिवाइस में एंडरेट और और अप्डेट नहीं देखने के लिए मिलता है तो एसूस ने चूपर्म किया था जब यह डिवाइस लाँच हुआ था जैनुरी में एंड यह पॉस्ट पर दिया है कि यह एंड्रवी का बीता प्रोग्राम वह स्टार्ट कर दिया है मतलब आप एड हो सकते था लिए अपको कुछ स्टेप्स फॉलो करना पर एका सब कुछ वोलूंगा इस वीडियो में तो यह सबसे पहले ही बोल देता हो यह एंडरुड पाई का मतलब हमें stable अभी नहीं मिलेगा stable update और यह मतलब आईसुस ने पहले नहीं बोला था कि बीटा प्रोग्राम होगा पहले उसके बाद stable program आएगा तो आप एड हो सकते हैं बीटा प्रोग्राम ने उसके लिए आपको कुछ rules and regulation follow करना परेगा कुछ agreements भी है सब कुछ आपको ध्यान में रखना होगा तो मैं यह clear cut बोल सकते हूँ यह जो stable update है यह अभी नहीं आएगा लगबग एक मान तो लगेगा ही सबसे पहले कुछ लोग add होगा मतलब add होंगे android pi की बीटा प्रोग्राम ने एक बात सुन लो यह वीडियो पूरा देख लो यह completely clear cut बोल दिया है कि करो अपने रिक्स में मतलब बीटा प्रोग्राम में add हो अपने रिस्क में और मार गए तो मुझसे शिकायद मत करना तो गाइस यह जोक था है तो यह तो यह ने यह clear cut बोल दिया है कि करो अपने रिस्क में और डेटा लोज भी हो सकता है और आपको अपना डिवाइस को रूट भी करना पर सकता है तो उसके अगर रूट होता है रूट करते हो अगर आप इस डिबाइस को अपने के बाद आपको एसा इंटरफेस देखनी के लिए मिलेगा मतलब जो लिंक है वो है azos.in slash vita-testing slash तो आपको क्लियर कर देखने के लिए मिलता है कुछ इंफरमेशन जब से पहले है एक Zenfone Max Pro M2 Android 5 beta program user program beta power user program तो यह पर कुछ मतलब कुछ information आपको देखने के लिए मिलता है before installing a beta firmware on your device you need to know a few things आपके पास एक Zenfone Max Pro M2 होना चाहिए आपको IMEI number series मतलब जो serial number है वो भी add मतलब देना परेगा और English जानना परेगा लाग इंग्लिस तो सबसे पहले आपको I agree पे click करके enroll करना परेगा उसके बाद आपको एक और नया पेज देखने के लिए मिलेगा next page तो इसके लिए application का procedure लिखा है तो आप इसे ध्यान से पढ़ना मैं आपको मतलब शौट करके बोल देता हूँ तो आपको मतलब इस पेच के बाद एक form एगा उसमें आपको फिलाप करना होगा तो यह पर जो step 1 है आपको फिलाप करना होगा सब कुछ करेक्ट करना होगा step 2 जो है वह है you will receive a reply once we have received your application and selected you for beta user beta power user program based on application screening for beta power user program members members created here तो आपको सबसे पहले मतलब application जो है वो फिलाप करना होगा उसके बाद वो ही मतलब अगर आप मतलब capable अगर होंगे तो ही आपको reply करेंगे वो अपने through email email करेंगे ऐसा ही कुछ होगा तो step 3 जो है वह है you will then receive an email जैसे की बोला तो फर्मार का link आपको मिलेगा उसके मतलब जो update है Android Pi का beta है उसका link आपको मिलेगा उससे मतलब वह से ही आप देख सकते हैं तो फर्म आपको पूरा का पूरा फिलाप करना होगा नाम, जेंडर, एज, डेट अवबात, नेशनलिटी, अकुपेशन, इमेल अरीफोन नमबर तो आपको यहां पर अपना serial number देना परेगा सेटिंग में जाके आपको मिल सकता है तो आपको नेक्स जो मिलता है question वह है, have you rooted your Zenfone Max Pro M2? नोटिस जो है, the warranty is no longer valid if you root your device मतलब अगर आप अपने ASUS Zenfone Max Pro M2 को root भी कर चुगे है तो तो भी शायद आप इस beta program में add हो सकते तो आपको यहां पर कुछ R&D क्लियरिफिकेशन देना परेगा, do you agree to receive, yes करना होगा simply और agreement जो है ना मैं बोलना चाहूंगा, agreement जो है ना एकदम बहुत क्लियर कट ASUS ने बोल दिया है कि मतलब मैं short करके बोलता हूँ, मतलब ASUS ने यह clear cut बोल दिया है कि अगर आप add होना चाहते हो, add हो सकते है आप कोई भी add हो सकता है, लेकिन अपने risk में add हो, data loss हो सकता है, यही है main बात और यहां पर जो लिखा है दो number option वह है, I understand, the warranty is no longer valid if I root my device and will have to great chances to encounter issues मतलब अगर आप बीटा प्रोग्राम में add होते हो, तो आपको हो सकता है आपनी device को root करना पर है, stable update के में stable में आने के लिए और उसके बाद आप unroot भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप रूट करेंगे तो आपको warranty हो जाएगा, warranty valid नहीं रहेगा और बीटा में बहुत से प्रॉब्लेम भी होगा, मतलब प्रॉब्लेम भी आपको report करना होगा, तो अगर आप लोग ये सब agreement follow कर पाएंगे तो ही add होना मैं clear cut बोल सकता हूँ कि अगर आप Asus Zenfone Max Pro M2 को ऐसे primary device यूज़ करते हो तो मैं ये recommend करूँगा कि आप add मत हो तो अगर आप Asus Zenfone Max Pro M2 को तो आप basic check कर सकते हो, अगर आप चाहते हो तो लेकिन आप ये सब ध्यान में रखना कि आपका जो mobile है उसमें data loss होगा, जरूर होगा, आपके अपने risk में करना होगा, और you may have to root your device तो इसके बाद आपको सिधा next में click करना होगा, उसके बाद Asus ही आपको 24 या फिर 48 hour के अंदर contact करेंगे, अगर आप select होते हो तो आपको contact करेंगे through email जैसे की पताया था, मतलब पहले जो information लिखा था उसकी सबसे, आपको contact करेंगे, उसके बाद लिंक ही देंगे, Asus Zenfone Max Pro M2 के लिए पाई बीटा अपडेट, लिंक देंगे, उसके बाद या आप बीटा प्रोग्राम में add हो सकते, मतलब इस डिवाइस में बीटा Android Pie इंस्टॉल कर सकते, तो यार clear cut ही है, बाद Asus Zenfone Max Pro M2 के लिए अभी कोई stable update नहीं मिलेगा, लगबग एक मन्त तो लगेगा ही ये आप to root your device, ये सब आप ध्यान में रखना, मैं recommend नहीं करूंगा कि आप ये करो, अगर आप इस device को as a primary device use करते हो, तो data loss हो जाएगा, क्या हुआ, इसके बाद बहुत ही problem हो सकता है आपको, तो यार ये आपकी मर्जी है, आप ये करना चाहते हो, या पर नहीं करना चाहते हो, मैं तो recommend नहीं करूंगा, फिर भी, मतब अगर आप beta tester में enable होते हो, फिर भी आप कुछ information, कोई भी information share नहीं कर सकते हो, ये जो agreement है, उसमें लिखा था, आप agreement को ध्यान से परना, description में भी दे दूंगा, और इस link में भी आपको मिल जाएगा, तो यही है बात, मैं normal user के लिए ब वीडियो पसंदार था फिर्टो काजी लाइकन, च्यार और चैनल को सब्स्क्रेब करना मधु पूला, मेरा नामे श्रीकोता फिल्टो होब से कोंड़ेक, साइडिंग वीडियो में दाप्ता किले जाएग, बंदे मातरम,